भगवान गणेश को तिल का भोग विशेष रूप से लगाया जाता है। पौष माह में तिल से जुड़े कई त्योहार मनाए जाते हैं, जैसे ताला छोट, षटतिला एकादशी, ताला बारस और मकर संक्रांति। तिल को बहुत ही पवित्र माना जाता है। गरुड़ पुराण में भी तिल का महत्व बताया गया है। हमारे शास्त्रों में तिल से जुड़ी कई कथाएँ हैं। मत्स्य पुराण के अनुसार मधु नाम का एक पराक्रमी दैत्य था। भगवान विष्णु और मधु दैत्य के बीच भीषण युद्ध हुआ। युद्ध करते करते भगवान विष्णु के शरीर से पसीना छूटने लगा। इसी पसीने की बूंद से तिल की उत्पत्ति हुई है। जब मधु दैत्य की मृत्यु हुई तो सभी देवताओं ने प्रसन्न होकर भगवान को याद किया। भगवान विष्णु ने प्रसन्न होकर कहा कि यह तिल मेरे शरीर से प्रकट होने के कारण तीनों लोकों का रक्षक बनेगा। मेरी पूजा में इसका प्रयोग करने से मोक्ष की प्राप्ति होगी, इसलिए हर प्रकार की पूजा में तिल का प्रयोग आवश्यक है। पितृसत्ता के लिए भी तिल की आवश्यकता होती है। श्राद्ध, पिंडदान आदि पितृ कर्मों में भी तिल का विशेष प्रयोग किया जाता है। गरुड़ पुराण में तिल और गंगाजल से बने तर्पण को मुक्तिदायक बताया गया है। तदनुसार तिल का जल पीकर पितरों का तर्पण करने से उन्हें शांति मिलती है और वे पितृलोक में सुखपूर्वक रहते हैं तथा तर्पण करने वाले लोगों को सौभाग्य की प्राप्ति होती है। सफेद तिल का प्रयोग हमेशा पूजा और पितृकर्म में किया जाता है। पौष माह में ही तिल से जुड़ा व्रत पर्व क्यों? पौष का महीना ठंड के मौसम में आता है। तिल से जुड़े अधिकांश व्रत त्योहार इसी माह में मनाए जाते हैं, जिसके पीछे हमारे पूर्वजों की है, क्योंकि इस वातावरण में तिल का प्रयोग हमारे शरीर को स्फूर्तिदायक बनाता है। ठंड में मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाता है। इस मौके पर खास तरह से तिल के व्यंजन बनाए जाते हैं। इसके अलावा षटतिला एकादशी के दिन नहाने के पानी में तिल का प्रयोग किया जाता है। शुभ मास में तिलों का कई तरह से उपयोग किया जाता है ताकि तिलों के इस प्रकार को कई प्रकार के लाभ और गुण प्राप्त हो सकें। आयुर्वेद में तिल के बीज का कई तरह से इस्तेमाल किया जाता है। ठंड के मौसम में तिल खाने से कई बीमारियों से बचा जा सकता है। तिल के तेल से मालिश करने से त्वचा चिकनी होती है और मांसपेशियां मजबूत होती हैं। तिल के बीज एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ copper, magnesium, tryptophan, iron, manganese, calcium, phosphorus, zinc और विटामिन बी एक से भरपूर होते हैं। ये सभी तत्व रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में उपयोगी होते हैं।